ओम नमः शिवाय। कपूर द्वारा vashikaran. जिन साधक साध्वियों के कुंडली में शनि और राहु हैं, उनके कोई भी काम नहीं बन रहे हो, धन की हानि हो रही हो, पैसा नहीं आ रहा हो, जिस काम में हाथ पाते हैं वही काम नहीं चलता हो, दुश्मन परेशान करते रहते हो, घर में रोजाना कोई ना कोई बीमार रहता हो या लक्ष्मी नहीं आती हो, उन साधक साध्वियों के साथ होता है जिनकी कुंडली में शनि या राहु होते हैं। यदि आप स, अपने शनि को और राहु को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप इस छोटी सी और शक्तिशाली vashikaran विधि को पूरे अंत तक देखें। जब तक आपको ये विधि समझ नहीं आ जाती तब तक आपने इस vashikaran विधि को नहीं करना है। पूरी विधि देखने के बाद और समझने के बाद आपने इस खतरनाक vashikaran का प्रयोग करना है। आपने करना क्या है इसमें, जो शनि और राहु हैं उनको किस प्रकार से आप शांत कर सकते हैं, किस प्रकार से आप उन्हें खुश कर सकते हैं। जो भी साधक या साध्वी इस लाइव को देख रहे हैं, पहले लाइव को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। और यदि आप किसी भी समस्या के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमसे लाइव चैट में पूछ सकते हैं या आप हमें इंस्टाग्राम आईडी पर डीएम करें। जो भी आपकी समस्या होगी उन सभी समस्या से संबंधित जो भी सरल से सरल vashikaran विधि होगी उन विधियों के प्रयोग से आप अपने कार्यों को बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्द पूर्ण कर सकते हैं। तो आपको इस vashikaran विधि में शनि को और राहु को खुश करने के लिए, शांत करने के लिए आपने कपूर का तेल और चमेली का तेल आपने लेना है। आप सुबह के समय स्नान करने जाते हैं, उसमें आपने उस पानी में आपने जो कपूर का तेल है और चमेली का तेल है, इन दोनों तेल को आपने क्या करना है, नहाने वाले पानी में आपने थोड़ा सा तेल डालें, थोड़ा सा चमेली का, थोड़ा सा कपूर का, और उसके बाद उस पानी से आप नहाए। नहाते समय आपने इस मंत्र का जाप करते रहना है, ओम सम शनिचराय नमः, ओम रम राहुए नमः। आपने इस मंत्र का 21 बार जाप करना है। पहले आप शनि का उच्चारण, मंत्र उच्चारण करें, फिर आप राहु का। 21 बार आपने शनि का करना है, 21 बार आपने राहु का करना है। 21 दिन लगातार आप इस vashikaran विधि को करें और आप इसके चमत्कार देखें। जो भी धन की हानि हो रही थी या पैसा नहीं आ रहा था, जो भी आप काम करते हैं, जिसमें भी, जिस काम में भी हाथ पाते हैं वो कार्य बिल्कुल भी नहीं चलता हो, काम बंद हो जाता हो, दुश्मन आपको परेशान करते हो, आपके परिवार को परेशान करते हो, घर में रोज़ाना कोई ना कोई बीमार रहता हो, ये विधि करने के बाद आपके परिवार में या आप पर राहु और शनि का किसी भी जो भी दोष होगा वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा और आपके सभी कार्य बहुत ही जल्द जल्द बनने लगेंगे। जो भी पुराने साधक साध्वी बहुत लंबे समय से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, नए साधक साध्वी और पुराने साधक साध्वी पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन के साथ साथ आप ऑल को भी ज़रूर सिलेक्ट करें, जिससे आपको हमारे द्वारा बताई हुई सभी वशीकरण विधियों की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे और उन विधियों के प्रयोग से आप अपने सभी कार्यों को बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्द पूर्ण कर सकते हैं। केवल 21 दिन करना है और 21 बार आपने इस मंत्र का जाप करना है। आपने अपने परिवार वालों को भी आप बता सकते हैं और उन्हें इस मंत्र का उच्चारण करने के लिए बताएं। जिसकी कुंडली में राहु और शनि होते हैं तो उन सभी के साथ ऐसी घटनाएं होती हैं और ऐसे छोटे छोटे काम जो बहुत ही आसानी से पूर्ण हो जाते हैं, इनके प्रभाव से वो काम भी पूर्ण नहीं कर पाते हो। ये विधि करने के बाद आपके सभी कार्य पूर्ण होंगे। और यदि इस वशीकरण विधि को महिला कर रही है, जिन महिलाओं को मासिक धर्म की समस्या हो, वे महिलाएं इस वशीकरण विधि को ना करें। जब तक आप अच्छे से स्वस्थ नहीं हो जाते तब तक आपने इस वशीकरण विधि का प्रयोग नहीं करना है। छोटी सी विधि और बहुत बड़ा चमत्कार। ठीक होने के बाद इस, इस वशीकरण विधि का आप प्रयोग कर सकते हैं। जो भी आपकी समस्याएं होंगी वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। ना ही आपने इसमें पूजा करनी है, केवल जिस प्रकार से आप नॉर्मली नहाते हैं, जिस प्रकार से आप रोज़ाना नहाते हैं उसी प्रकार से आपने नहाना है। केवल आपने कपूर का तेल और चमेली का तेल उसमें थोड़ा सा डालना है और 21 बार इन दोनों मंत्र का जाप करना है। ये दो मंत्र इतने शक्तिशाली, इतने प्रभावशाली हैं कि यदि आप अपनी सच्ची श्रद्धा से अपने शनि को, राहु को खुश करना चाहते हैं, पहले ही दिन आपको जिस प्रकार से आप पे धन नहीं आ रहा था, धन रुक नहीं रहा था, पैसा आते आते रुक जाता था, वो सभी रास्ते बिल्कुल ही खुल जाएंगे केवल इस वशीकरण विधि के प्रयोग करने से। इसलिए सभी साधक साध्वी पहले एक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। और यदि आप किसी भी समस्या के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमसे लाइव चैट में पूछ सकते हैं या आप हमें इंस्टाग्राम आईडी पर डीएम करें। जो भी आपकी समस्या होगी उन सभी समस्याओं से संबंधित।